प्रिय विद्यार्थियो मैं डॉक्टर समय सिंग मेना सहयक आचारिय सम्स्कृत वीर वीरमदेव राज की अश्नात कुत्तर महाविद्याले जालोर से आज के वीडियो में हम अभिज्यान शाकुंतलम नाटक के जो छटवा अंक है उसका हम प्रारंब करेंगे इससे पहले बाले वीडियो तक हमने पाँचवे अंक तक अधिन किया था जिस मैं बताया गया कि राजा दुश्यंत शाकुंतला का परित्याक कर देते हैं बे उनको अपनी पत्नी के रूप में सुईकार नहीं करते हैं और शाकुंतला को एक नारी सोरूप की जोयती आकर के उठाकर के अंतर ध्यान हो जाती है जिसकी सूचना राज प्रोहित राजदुश्यंत को देते हैं उसके बाद राजा विश्राम कक्ष में चले जाते हैं यहीं पर हमारा पाचवांक समापत होता है छटवे अंक में हम देखते हैं कि मंच पर राजा का साला जो कोतवाल है नगर के रक्ष अधिकारी का दाइत्व है उसके पास और साथ में एक ब्यक्ति को बांधे हुए दो सिपाही मंच पर हमें दिखाई देते हैं दोनों सिपाही उसको पीठते हैं तरह तरह के असिष्ट और गाली गलोच के साथ उसके साथ बेवार करते हैं और वो कहते हैं कि राजा के नाम की जिस पर गुदा हुआ है ऐसी अंगुठी तेरे पास कहां से आई तब वह व्यक्ति कहता है कि मैं मचली पकड़ करके और जा उनको बाजार में बेच करके अपनी आजीव का चलाता हूँ तब राजा का जो साला है वो कहते हैं कि अच्छा बहुत अच्छी आजीव का है आपकी कितनी पवित्र आजीव का है इस प्रकार का ब्यंग वह कसते हैं तब व्यक्ति राजा के साले जो नगर रक्षा दिकारी कोत्वाल है उसे कहते हैं इसी का प्रथम पज्द में बननन हैं क्या कहते हैं कि सहे जम किल यद विनन्दितम ने खलूतत कर्म विवर्जनियम पशुमारन कर्मदारुनो अनुकंपाम्र दुरे विश्रोत्रिया क्या कहते हैं कि सहे जम यत कर्म जो कर्म सहेज है अर्था जो कुल परमपरा से चला आ रहा है विनन्दितम बहे लोक गरहित होते हुए भी तत कर्म बहे काम को ने विवर्जनियम नहीं छोड़ना चाहिए अर्थात कुल परमपरा से जो चाहिए निन्दित कायर है फिर भी उसको करना चाहिए उसको नहीं छोड़ना चाहिए क्यों क्योंकि पसु मारन कर्मदारुनों पसु को मारने के कर्म रूपी कठोर वीवत सकायर करने पर भी स्रोत्रिय जो बेदे की यग्यों को संपादन करने वाले ब्राहमन हैं बेदग्य हैं बेभी अनुकंपा मिर्दुरेवा अनुकंपा मिर्दुरेवा दया भाव से कोमल ही होते हैं अर्थात कर्म करने से ब्यक्ती बुरा नहीं हो जाता ये जो मैं कर्म कर रहा हूं मचली पकड़कर के आजीवी का चलाने का ये मेरे कुल क्रमागत और खांदानी काम है जिसको करने से मैं लज्जित नहीं होता हूं अर्थात इसमें कोई शर्म की बात नहीं हैं इस परकार ब्यक्ती उनको कहता है इसके बाद भ्यक्ती अपनी पूरी घटना बताता है कि मैं मचली पकड़ने का काम जो मैं करता हूं ये हमारा कुल क्रमागत काम है एक दिन में सची तीर्थ में सरोबर में जब मचली पकड़ने रहा था तो वहाँ पर मुझे एक मचली मिली जिसको मैं जब रोहू मचली थी जब मैं उसको टुकड़े कर रहा था काट रहा था तो उसके पेट के अंदर से यह मुझे मिली है यही इस अंगली प्राप्ती का राज है तो तब वे कहते हैं कि तू जूट बोल रहा है ठीक है हम इसको पहले राजा को दिखा के आते हैं उसके बाद हम आपको दंडित करेंगे ऐसा कह करके राजा का साला राजा के पास चले जाते हैं और दोनों जो सिपाई हैं वो उसको प काफी देर बाद राजा का शाला लोट करके आता है और कहते हैं कि राजा ने इसको मच्छुवारे को छोड़ने का आदेश दिया है और इसको साथ ही पारी तोशिक रूप में उपहार सो रूप में कुछ धनवी दिया है क्योंकि इस अंगुठी को पराप करके राजा को किसी प्रिय ब्यक्ति की याद आ गई और उनकी आँखें सजल हो गई राजा स्वभाब से गंभी रोते हुए भी भाबुक हो गए इसलिए उन्होंने उपहार सो रूप में इस अंगली के बराबर अर्थात इनकी कीमत के बराबर उन्होंने उपहार दिया है तो बेह ब्यक्ति उनको कहता है कि ठीक है महराज लेकिन आदा आप रख लीजिए तो बेसेहर से उससे आदा धन खुद रख लेते हैं इससे पता चलता है कि उस समय भी राज किये लोग या प्रिसासन में ब्रेश्टाचार मौजूद था इसके बाद का जो द्रिश है वो सभी मंच से निकल जाते हैं और मंच पर दो दासियां हैं जो प्रमदवन में घूम रही होती हैं और उनको आमर ब्रिक्ष पर एक आमर का बौर जिसको समस्कृत में चूत मंजरी कहा जाता है बेदिखाई देती है जो सूचक है कि बसंत का मौसम आ गया है बसंत मास आ गया है और बसंत मास में कि प्रारंब में राजा द्वारा एक बसंत उस सब का आयुजन किया जाता था सभी के लिए आनन्द में बहापसर होता था जिसमें सभी मौज मस्ती और खुशी ब्यक्त करते थे उस समय आमर मंजरी को देख करके एक दासी है वो क्या कहती है इसी का बढ़न है कि आतांब्र हरित पांडुर जीवित सत्यम वसंत मा सश्या द्रश्टो से चूत को रका रितू मंगल त्वांप्र साधयामी कि आतांब्र हरित पांडुर आतांब्र यानि अरुनाव गेरुविरंग वाली हरित कुछ हरी सी कुछ पांडुरा कुछ पीली सी इस प्रकार ताम्र हरित और पील बढ़ने से युक्त और बसंत मासस्य सत्यम जीवितम जो बसंत मास का प्राण स्वरूप है ऐसे रितु मंगला बसंत मौसम की चूत को रखा है आम्र मंजरी तौाम मैं तुझको तुम मेरे को द्रश्ट असी देख ली गई हो इसलिए मैं तौाम तुमको प्रासाद यामी प्रसंद करती हूं प्रसंद कर रही हूं अर्थात आपका आवाहन कर रही हूं यहां पर एक दासी है जो आम्र मंजरी को देख करके अपनी भावना ब्यक्त कर रही है कि कुछ अरुणाव यानी गेरुए रंग लिये हूए कुछ हरी बनकी कुछ पीले बनकी सी पसंद मास के प्रान भूत स्वरूप है आम्र के बाउर तुम दिखाई दिये हो लिक्त के मंगल स्वरूप मैं तुमको प्रसंद कर रही हूं इस परकार इस पजद्ड में जो स्वभाविक आमरमंजरी को देख करके जो स्वभाविक भावना बेक्त हुई है इसलिए यहाँ पर स्वभावुक्ति अलंकार है और आरिया नामक छंद है तो इस प्रकार जो कहती हैं उसके बाद एक दूसरी सक्षी उससे कहती है कि अच्छा आपको आमरमंजरी करते हैं और बे ऐसे करके उसको तोड़ती हैं और काम देव का आवहन करती हुई उनको वे समर्पित करती हैं समर्पित करते हुई जो वहावना है वह इस पज़्दि में प्यक्तु ही हैं कि तौमसी मया चूतांकूरदत्त कामाय ग्रीत धनूशे है पथे के जन योवती लक पंचाब्य दिखा शरो भवा शरो भवा चूत आंकुरा है आम्रमंचरी मया यानि मेरे द्वारा तुम यानि तुम ग्रिहीत धनुशे अर्थात ग्रहन कर रखा है जिसने धनुश हाथ में ऐसे काम आए काम देव के लिए दत्ता असी दी जा रही हो अर्थात काम देव के लिए समर्पित की जा रही हो मैं काम देव के चर्णों में आपको समर्पित कर रही हूँ पथे के जन युबती लक्षा पथे के जन यानि पथेकों की तरण युबतियों की तुम्हारा लक्षा लक्ष हो और पंचाब भ्यदिका शरो भवा पंचाब भ्यदिका यानि पांचों बानों में कामदेव के जो पांच बान हैं उनमें आवसर्व स्रिष्ट बान भवा या द्वारा तु धनुसधारी कामदेव को समर्पित की जा रही है पथिकों की तरनिस्त्रियां तुम्हारा लक्ष हो और तुम पांचो बानों में सर्वस्रेष्ठ बनों यहां पर कामदेव के पांचो बानों का उलेख है जिसके लिए कहा जाता है कामदेव के पांच बान कौन साय कहा काम देव के पांच वानों में अर्विंद यानि कमल अशोक अशोक पुष चूतम यानि आमरमंजरी नवम मालिका चमेली और नील उत्पल नीला कमल यह पांच काम देव के बांड हमारे साहित में बताए गए हैं इस पज़्द में आयरिया नमक चंद है ऐसा करके इस प्रकार मंत्रों चारण करती हुई भावनां ब्यक्त करती हुई बे आमरमंजरी को फैंक देती हैं अर्थात काम देव को समर्पित कर देती हैं उनको इस प्रकार करता हुआ देख करके कंच की आता है और उनको डांटता ह कि ये तुम क्या कर रहे हूँ तुम्हें पता नहीं है कि महराज ने ये सब बसंद सब बद्द कर रखा है और आमर मंजरी तोड़ना तुमने क्यों प्रारम कर दिया तब ये दौनों डरती हुई कहती है कि आयरे प्रसन हो हमें पता नहीं था कि राजा ने ऐसा आदेश दे रखा है तब कंचुकी उनसे कहते हैं कि इनसान तो दूर स्वेम ब्रेक्ष और उन पर बैठने वाले पक्षी भी बसंत उस्ब मना नहीं रहे हैं राजा की आग्या का ब्रोध नहीं कर रहे हैं इसी की भावन का ब्यक्त करते हुए कंचुकी कहते हैं क्या कहते हैं कि चूता नामचेरे निरगाता पिकली का बद्नातिना स्वम्राजह सान्न धम्यदपी इस्थितं कुर्वकं तत्कुरका वस्थाए कंठे शूस्खलितं गते पिशिशरे पुण्षको किला नाम्रुतं शंके सहरती स्म्रोपिचकित तूनार्धक्रिष्टंशरं कि सुनिए कि चूता नाम चिर निर्गतापी बहुत लंबे समय वात निकल नहीं होने पर भी चूता नाम जो आम्र मंजरी है उसकी जो कलिका है बह स्वेम रजने बदनाती अर्थात पराग को धरन नहीं कर रही है अर्थात बह पराग उत्पन नहीं कर रही है राज अग्या के ब्रोध में और यत जो अपीवी कृवकं जो कृवक का पुश्व है यद अपी सन्नद्धम भेलने के लिए तयार है तदब तदब फिर भी वे कोरक अवस्थाया इस्तितम वे कोरक अवस्थाया यानि कली की अवस्था में इस्तित्या अर्थात बह भी नहीं खिल रहा है और शिशेरे गतेपी शेत रितु के चले जाने पर भी शिशे रितु के चले जाने पर भी पुंश कोकिला नाम रुतम पुंश कोकिला नाम यानि जो कोयल हैं कोयल पक्षी हैं उनका जो रुतम यानि जो कुंजन है वो कंठे सून के कंठों में ही इस खिलेतम इस खिलेत हो रहा है अर्थाद वेवी खुलकर कुंजन नहीं कर रही हैं और सुनिये कि शंके मैं मानता हूँ कि इसमरा अपी स्वेम काम दे भी चकित हा आईस्चर चकित सा होता हुआ भेवीत सा होता हुआ तूनार्ध क्रिष्टम तूनीर से आधा निकाला हुआ शर्म यानि बान सहरती बापस उन्होंने अपने तूनीर में रख लिया है अर्थाद वेवान भी उन्होंने नहीं चलाया है इस प्रकार कंचु की उन दोनों दास्यों को कहते हैं कि राजा के द्वारा बसंस सब पूरी तरह निसिद्ध है जिसकी स्वेम ब्रक्ष पसुपक्षी जीव जन्तु सभी पालन कर रहे हैं स्वेम काम दे भी उनकी आग्या का पालन कर रहे हैं पिर तुमारी हम्मत हैसे हो अब आइंदा ऐसी गलती मत करना क्योंकि स्वेम ब्रक्ष स्वेम आमर मंजरी पराक को धारा नहीं कर रही है कुर्बक का जो फूले वो कली अवस्था में ही इस्तित्य खिल नहीं रहा है और कोयल है कुंजन नहीं कर रही है और स्वेम काम दे भी अपने बानों को नहीं चल पा रहा है इस परकार राजा दुशन्त के द्वारा जो बसंस उससब का जो निशिद्ध है उसका बढ़नन है अब दोना अदासियां कहती है कि आईर्य यदि हमारे सुनने योगी बात हो तो कृपया बताईए कि राजा के द्वारा ये बसंस उससब क्यों रोका गया तब कहते हैं तब कंच की उनको कहता है कि क्यों नहीं सुनना चाहिए तब को बताने योगी बात है तो आपको भी सुनना चाहिए तब वो कहते हैं कि आपने इसका शकुंतला के विशेग में आपने नहीं सुना कि आकी शकुंतला का परित्या कर दिया राजा ने तब वो कहते है कि हमने अंगुठी मिली थी तब तक का बर्णन सुना है तब वह कहता है कि यदि वहां तक सुन लिया तो बस थोड़ा ही मुझे बताना है तब कहते हैं कि वो कहते हैं कि शकुंतला की अंगुठी देख करके जब से राजा को उनकी याद इसमरन आया है और उनको सारा घटना करम याद आ जाता है तो जिस प्रकार उन्होंने भला बुरा कह करके शकुंतला को परित्याग किया था उससे वो बेहद दुखी हैं पस्चा ताप कर रहे हैं अंदर यंदर गलानी आत्म गलानी महसूस कर रहे हैं उसी के बारे में आगे कहते हैं कि राजा की इस्थिति क्या है कि राम्यम् देश्टि अथा पुरा प्रक्रति भेल न प्रत्याहं सिभ्यते शैया प्रांत विवर्त नई भिगमयत त्यों निंद्राये वक्षपहा दाक्षिन नेन ददाति बाच मुचिताम अंतापुरे भ्योयदा कंचुकी कहते हैं कि राजान को जब से सकुंतला का इस्मरन हुआ है उस अंगुठी को देख करके उनकी बहुती दहीनिय इस्थिति हो गई है क्या इस्थिति हो गई है कि रम्यम् द्वेश्टि जो भी सुन्दर चीज है अब उससे उनको घ्रना हो गई है द्वेश्ट करते हैं उस सुन्दर बस्तों को देखना भी पर प्रसंद नहीं करते हैं और यह था जिस परकार पुरा यानि पहले बे प्रकरती भी अपने मंत्री अमायत्यादियों के साथ पहले जैसे मिलते थे पहले अपने मंत्री अमायत्यादियों के साथ पहले चर्चा बार्च पहले मर्च करते थे अब भी उनसे मिलते नहीं हैं और उन्निंद्रेव उनीन्दे से शैया प्रांत विवर्टनी शैया यानि शैया के प्रांत यानि किनारों पर विवर्टनी करवट विवर्टनी करवटन के लेता हुआ शपा रातों को वेगम यतीत करता है अर्थाद उसको रातों में भी नीम नहीं आती है पूरे रात करवटें बदलता रहता है और कि यदा जब दाक्षिन नेन प्रेम ब्यभार से युक्त अन्तहपुरिब्या अन्तहपुर्म के सत्रियों के साथ बाचम ददाती अबारतालाप करते हैं अन्य रानियों के साथ जब अबारतालाप करते हैं तो गोत्रेसु इसकलिता तदा यानि उस समय गोत्रेसु नाम लेने में वो इसकलिता इसकलित हो जाते हैं अर्थाद और रानियों को पकारते हैं लेकिन मुह से शकुंतला ही निकलता है तो ऐसी इस्थिती में वो जब उसको उनको पता लगता है कि गलत नाम बोल दिया तो ऐसा सोच करके चिरम यानि बहुत समय तक ब्रीडा बिलक्षा से भावती ब्रीडा यानि लज्जा के कारण ब्रीडा बिलक्षा यानि अन्य मनस्क से भावती हो जाते हैं अर्थात कुछ कहने की इस्थिती में नहीं रहते और बहुत समय तक लज्जा महसूस करते हैं कहने का मतलब है जब से रा अंगुठी को देख करके शकुंतला विशक इसमरन आया है राजा की इस्थिती बहुत ही दायनी हैं उनको नीद नहीं आती और संदर बस्तों से उनको घरना हो गई है मंत्रियों से मिलना जुलना भी उनने छोड़ दीया है इस परकार के बर्तमान में राजा की इस्थिती है इस दासियों के और कंचुकी के आपसी बारतलाब को जो शकुंतला की मा मेनका है उसकी जो सक्षी है दूसरी अपसरा सानुमती बहे गुप्त रूप में वहां परमदवन में इस्थितो करके सुन रही है क्योंकि मेनका ने उनको भेजा है कि आप राजा के बारे में जानकारी प्राप्त करके आना तो बहे गुप्त वेस में परमदवन में इस्थितो करके उनके बारतलाब को सुन रही होती है इस परकार यहां अब तक आज के वीडियो में हमने इतना ध्यन किया आगे के पज्डियों के लिए मेरा अगला वीडियो देखें जिसके लिए मेरे यूट अलगा आज के लिए इतना ही धन्यवाद